दोस्तो आज के इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं NOVA NST 1049 Trimmer का Review इस Trimmer का Unboxing मैंने अपने पिछले वीडियो में करके दिखाया था जहां मैंने बताया आपको कि इस Trimmer के साथ नापको क्या का Component जो है वो मिल जाती है आज के इस वीडियो में सिर्फ हम करेंगे Review जैसे कि आप देख सेने दोस्तों मेरा वीडियो काफी लंबी हो चुकी है और मैंने दू हफ्ता से ट्रिमिंग नहीं किया है तो यह एक बहतर option रहेगा इस Trimmer को Review करने का तो आज मैं इस Trimmer से अपने वीडियो को ट्रिम परूंगा at lowest setting जो की है 0.25 without the help of any clip आप देख सकते हैं इसमें मैंने कोई clip नहीं डगाया है हालाकि इसके साथ आपको दो clip भी मिलती है तो उज़ाओट clip मैं आपको इस Trimmer से आपको ट्रिम करते दिखाऊंगा तो यहां पर Trimmer का on and off बटन है तो इसे मैं आज से on कर लेता हूं पाम कर लेता में ब्योड को ट्रिम बटन है झाल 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 तो फिर दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अपने बियोड को पुरी तरह से ट्रीम जो है वो कर लिया है तो अभी आज़ेकले में पदा नहीं चला है किसी ट्रीम प्रफरमेंस कैसी है तो इसके लिए में सबसे पहले क्या करूंगा अपनी फिर्स को वास करके आता लेता हूँ और आप यह चीजर लागा सकते है कि इस ट्रीमऄ के परफरमेंस कैसी है पहले मेरीक सिर्फियंग आता कुछ ऐसे कि अगा ऑब कई आप द५़नों को कुछ आप सब्लों के देख सकते हैं कि डिक सकते हैं कि यह अंच्छ मेरे बेट को trim करने में काम्याब रहा है प्रफुल क्लीन सीट की तरह तो trim नहीं जाता दोस्तों लेकिन फिर भी काफी हद तक trim अच्छी तरह से ये कर लेता है दोस्तों अगर आपको ये trimmer पसंद आया अगर आप ये trimmer लेना चाहते हैं इसी मिट के साथ दोस्तों अपने अगरे वीडियो पे जरूर मिलेंगे मैं अभी से गुपता आप से बिज़ा लेता हूँ धन्याबाद थैंक्स पर वाचिक